कूदे जो पीएससी में होगे बाबा। दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
हेलो स्टूडेंट्स, आज आपकी एक छोटी सी क्लास होगी। पहले जो हम कल पढ़े हैं पिछली कक्षा में, उसका हम फटाफट रिवीजन करेंगे। हमने पढ़ा था पदार्थ के बारे में। पदार्थ में हम सबसे पहले देख रहे थे कि परिभाषा, क्योंकि पदार्थों का पृथक्करण से पढ़ने से पहले हमें पदार्थ को डीपली रूप में पढ़ना होगा कि पदार्थ होता क्या है। तो हमने देखा था कि पदार्थ हमारे विश्व में कोई भी जगह हो या कैसा भी स्थान हो, हमें किसी न किसी रूप में पदार्थ देखने को मिलता है। पदार्थ एक पानी के बूंद से लेकर एक रेत के कण तक होता है, ये सभी चीजें हमने देखा था। आप टाइटैनिक के जहाज से लेकर एक सुई भी देखते हैं तो वो भी क्या है, एक पदार्थ का रूप है। तो ये हम पिछली कक्षा में देख चुके थे। ये हमारे पदार्थ का क्या था, परिभाषा था। ठीक है, तो परिभाषा हम देख चुके थे। फिर हम देख रहे थे कि मेनली जो पदार्थ होते हैं वो हमें तीन फॉर्म में देखने को मिलते हैं, सॉलिड, लिक्विड और गैस। तो ये चीजें भी हम कल पिछली कक्षा में देख चुके थे। साथ ही हमने ये समझा था कि पदार्थ के कुछ क्वालिटीज होते हैं और इसमें क्या होती हैं, जो अवस्थाएं होती हैं वो हमारे टेम्परेचर या हमारा जो इन्वायरमेंट होता है उसके आधार पर निर्भर करता है। फिर हम क्या देख रहे थे, फिर हमने देखा कि पदार्थों का जो वर्गीकरण होता है, जो मैटर का क्लासिफिकेशन होता है, वो दो आधार पर होता है, और एक भौतिक रूप से और एक रासायनिक रूप से। तो हमने समझा था कि भौतिक रूप से जो प्रकार होते हैं वो तीन रूप में होते हैं, एक तो ठोस, दूसरा द्रव और तीसरा गैस। तो भौतिक जो वर्गीकरण है वो हम देख चुके थे। हम लोग रासायनिक वर्गीकरण को समझने वाले थे, तो ये हम देखेंगे। तो ये हो गई हमारे पदार्थ की वर्गीकरण किस आधार पर, भौतिक और रासायनिक आधार पर।
फिर हमने सबसे पहले क्या देखा, भौतिक आधार पर ठोस अवस्था को समझा कि ठोस एक ऐसा पदार्थ होता है जिसका आयतन और आकार दोनों निश्चित होता है। इसमें आकर्षण जो गुण होता है वो बहुत ज्यादा अधिक होता है, इसीलिए इसके कण जो होते हैं वो बहुत ज्यादा पास-पास होते हैं। ये चीजें भी हम देख चुके थे। फिर हम क्या देख रहे थे, फिर हम ठोस की कुछ क्वालिटीज को देख रहे थे, इसके गुण को समझ रहे थे कि जो ठोस होते हैं इनके बीच का रिक्त स्थान क्या होता है, बहुत कम होता है। क्यों? क्योंकि आकर्षण के कारण कण बहुत ज्यादा क्या होते हैं, पास-पास होते हैं। तो ये भी हम देख चुके थे। फिर हमने देखा था कि कुछ इमेज के थ्रू हम समझ रहे थे कि ये सभी आप जो पासा खेलते हैं, आप जो पजल बनाते रहते हैं, आप जो इवन आप कॉफी जो पीते हैं, चाय जो पीते हैं, वो भी आपका क्या है, एक ठोस का प्रकार है। बर्फ एक ठोस है, ठीक है, और कंची बंटी जो आप खेलते हैं वो भी क्या है, एक ठोस का प्रकार है। ये सभी चीजें हम देखे थे। साथ ही हम दूसरी अवस्था भी देख चुके थे, द्रव अवस्था की। पदार्थ की जो दूसरी अवस्था होती है वो क्या कहलाती है, द्रव अवस्था कहलाती है। द्रव जो होता है उसके बीच क्या होता है, आकर्षण बल ठोस के अपेक्षा थोड़ा कम होता है, इसीलिए इसके कण थोड़े दूर दूर होते हैं। साथ ही हमने ये भी देखा था कि इसका आयतन तो निश्चित होता है, आप किसी भी पात्र पर डालें वो उतना का उतना ही रहेगा, लेकिन इसका आकार निश्चित नहीं रहता है। आप जिस इसे पात्र में या बर्तन में डालेंगे उसी का रूप धारण कर लेगा। तो ये भी हम देख चुके थे। इसके हम कुछ एग्जाम्पल देख रहे थे, जैसे जल, दूध, आपका तेल या पारा, ये सभी क्या थे, आपके लिक्विड स्टेट के कुछ एग्जाम्पल थे। फिर हमने क्या देखा था, द्रव पदार्थ के गुण देखे थे कि हमने देखा कि इनके कणों के बीच आकर्षण बल ठोस के अपेक्षा कम होता है, जिसकी वजह से कणों के बीच रिक्त स्थान अधिक होता है। और हमने ये भी देखा था कि ठोस में सबसे कम रिक्त स्थान होता है, द्रव में उससे थोड़ा कम और गैस में सबसे ज्यादा रिक्त स्थान पाया जाता है। याद रखिएगा, जिसके कण बहुत ज्यादा पास पास होंगे वो बहुत ज्यादा क्या होगा, ठोस होगा। ठोस की भी प्रकार होते हैं। ठोस दो प्रकार का होता है, एक तो क्रिस्टली ठोस, एक अक्रिस्टली ठोस। चूंकि आपका एग्जामिनर इतने डेप्थ में नहीं जाता इसलिए मैं ये टॉपिक नहीं करा रही हूँ, लेकिन अगर आपको ये टॉपिक पढ़ना होगा क्रिस्टली ठोस, अक्रिस्टली ठोस, तो निश्चित रूप से मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगी। आगे बात करेंगे गैसीय अवस्था की। तो जो गैसीय अवस्था है वो क्या होती है, पदार्थ की तीसरी अवस्था होती है। किस आधार पर, भौतिक आधार पर। फिर हमने देखा कि ऑक्सीजन हो गया, हाइड्रोजन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, आप जो भी गैस देख रहे हैं वो सभी क्या है, हमारे पदार्थ की तीसरी अवस्था है। इसमें क्या होता है, इसका ना तो कोई आकार निश्चित होता है ना कोई आयतन निश्चित होता है, और इसमें रिक्त स्थान क्या होता है, बहुत अधिक होता है। ये क्या था, कुछ गैस के हमारे प्रॉपर्टीज थे। प्रॉपर्टीज हम देख चुके थे कि इनके बीच क्या होता है, आकर्षण बहुत ही कम होता है। यही कारण है कि इसमें जो रिक्त स्थान है बहुत अधिक देखने को मिलता है।
फिर हम देख रहे थे कि तत्व क्या होता है, तो हमने देखा था कि तत्व अर्थात ऐसा पदार्थ जो एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बने होते हैं वो तत्व कहलाते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपका गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, तो ये सब क्या थे आपके तत्व के एक एग्जाम्पल थे। हमने इमेज के थ्रू भी समझा था। ये सभी क्या है आपके तत्वों के एग्जाम्पल है। ऑक्सीजन एक ही परमाणुओं से मिलकर बने हैं, हाइड्रोजन, ये सभी क्या है आपके एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बने हुए हैं। तत्व वह पदार्थ मूल रूप है, पदार्थ पदार्थ का वह मूल रूप है जिसे रासायनिक अभिक्रिया के द्वारा अन्य भागों में विभाजित नहीं किया जा सकता। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको भी ध्यान रखिएगा। आप इनका रासायनिक क्रिया करा लीजिए तब भी आप क्या करेंगे, इन्हें अन्य भागों में विभाजित नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि एक ही प्रकार के परमाणु से मिलकर बने हैं। दूसरी हम बात कर रहे थे यौगिक। यौगिक किसे कहते हैं, आपने बचपन में पढ़ा होगा, क्योंकि ये बेसिक है तो इसलिए जानना जरूरी है। जब दो या दो से अधिक तत्व आपस में रासायनिक क्रिया करके किसी नए तत्व का निर्माण करते हैं उसे हम यौगिक कहते हैं। हमने एग्जाम्पल देखा था, जैसे जल। जल का फॉर्मूला क्या होता है, एच टू ओ, इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है। फिर हमने देखा कार्बन डाइऑक्साइड, इसका फॉर्मूला क्या है, सी ओ टू, इसमें कार्बन और ऑक्सीजन दोनों होते हैं। ऐसे कई एग्जाम्पल हैं जो हमारे यौगिक को प्रदर्शित करते हैं। तो ये भी हम पिछली कक्षा में देख चुके थे। जब दो या दो से अधिक तत्व एक दूसरे से रासायनिक अभिक्रिया करके फलस्वरूप जुड़ते हैं तो ये एक नया पदार्थ बनता है जिसे हम यौगिक कहते हैं। जल, अमोनिया, कार्बन डाइऑक्साइड, शर्करा आदि यौगिक के कुछ उदाहरण हैं। ये सारी चीजें हम कल देख चुके थे। मिश्रण को भी हम पढ़ चुके थे कि वह पदार्थ जो दो या दो से अधिक तत्वों या यौगिकों को एक निश्चित अनुपात में मिलाने पर, मिश्रण में हम क्या करते हैं, बहुत सारी चीजें होती हैं लेकिन हम उनको एक क्या करते हैं, निश्चित अनुपात में मिलाते हैं, तो वो क्या कहलाता है आपका मिश्रण कहलाता है। फिर हम मिश्रण के प्रकार देख रहे थे कि मिश्रण जो होता है वो दो प्रकार का होता है, एक समांगी मिश्रण, एक विषमांगी मिश्रण। तो आप इसको ऐसे समझ सकते हैं, समांगी मिश्रण में क्या होता है, जिन चीजों का मिश्रण होता है वो हमें दिखाई नहीं देता। जैसे आप मान लीजिए शरबत, शरबत जब आप बनाते हैं तो क्या आपको दिखता है कि इसमें शक्कर दिख रहा है या अलग से नमक दिख रहा है या अलग सी चीजें दिख रही, नहीं दिख रहा है ना। वो पानी और शक्कर आपस में इतने ज्यादा घुल जाते हैं कि हमें दिखाई नहीं देते हैं। लेकिन विषमांगी मिश्रण में क्या होता है, इसमें मिश्रण स्पष्ट रूप से हमें अलग दिखाई देता है। जैसे आप पानी और तेल को आपस में मिलाइए तो आपको तेल भी अलग दिखेगा और पानी भी अलग दिखेगा। तो ये क्या है आपके विषमांगी मिश्रण का एग्जाम्पल है। तो ये भी हम कल समझ चुके थे। ये था हमारा शॉर्ट में फटाफट रिवीजन। और फिर हम मिश्रण के प्रकार देख चुके थे, ये आयोडीन है, है ना, तो ये सारी चीजें हम देख चुके थे। आगे बढ़ेंगे, ये तेल और पानी का एग्जाम्पल है जो विषमांगी मिश्रण को दर्शाता है, ये भी हम देखे थे।
आज हम जो बात करेंगे, आज जो हमारी टॉपिक होगी वो विलयन पर होगी। विलयन भी इंपॉर्टेंट है, ये छोटे छोटे पॉइंट हैं जो आपको क्या करेंगे, जो आपको कॉन्फिडेंस दिलाएंगे। साथ में जब आप एग्जाम में बैठेंगे ना, इवन ये आपके पेपर टू में भी काम आएगा, क्योंकि ये साइंस के भी एक पोर्शन में आता है। तो ये सभी चीज़ें आपको क्या करेंगे, उपयोग में लाएंगे, ठीक है, और साथ ही आपको मदद करेंगे। चलिए बात करते हैं विलयन की, सॉल्यूशन की। तो विलयन क्या होता है? तो जब दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण होता है तो उसे हम क्या कहते हैं, विलयन कहते हैं। याद रखिएगा, जब हम चीजों को मिलाते हैं और उससे जो पदार्थ तैयार होता है उसे हम क्या कहते हैं, विलयन कहते हैं। जैसे आपका ये हो गया सोडा और ये हो गया आपका नींबू जल, ठीक है। नींबू जल, सोडा जल आदि विलयन के मुख्य उदाहरण हैं। याद रखिएगा, जब दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण होता है, यहाँ पर एक टर्म यूज हुआ है समांगी मिश्रण। समांगी मिश्रण का मतलब क्या है कि जब आप दो चीजों को मिलाओगे ना तो वो अलग से दिखेंगे नहीं, बल्कि वो आपस में घुल जाएंगे। तो ये क्या हो गया आपका समांगी मिश्रण। तो विलयन किसे कहेंगे? जब दो या दो से अधिक पदार्थों को आप समांगी मिश्रण के रूप में मिलाते हैं तो वो क्या होगा आपका विलयन होगा। आगे बढ़ेंगे, चलिए और कुछ डेफिनेशन हम देखते हैं। किसी विलयन को दो भागों में अर्थात विलायक और विलेय में विभाजित किया जाता है। याद रखिएगा, विलयन को दो भागों में विभाजित किया जाता है। एक तो आपका क्या कहलाता है, एक तो विलय कहलाता है और एक आपका विलायक कहलाता है। क्या होता है विलय विलायक, इसको हम समझेंगे। आप अपने दैनिक जीवन में, डेली लाइफ में क्या करते हैं, इन सभी का उपयोग करते हैं। ऐसी कोई चीज नहीं है जो आपके डेली लाइफ में यूज ना हो रहा हो, लेकिन होता क्या है कि हम उस चीज को ऑब्जर्व नहीं करते हैं। बस हम वही चीजें पढ़ते हैं, समझते हैं जो हमारे डेली लाइफ में होता है और जिस सिचुएशन से हम होकर गुजरते हैं। मतलब आसपास जो भी क्रियाएं होती हैं ना, हम उसी का ही अध्ययन करते हैं। चलिए, रटना नहीं है, समझना है। अगर हम बात करें सबसे पहले विलयन की, तो विलयन वह घटक जो दूसरे घटक को विलयन में मिलाता है उसे विलायक कहते हैं। यहाँ पर क्या होगा, विलायक होगा। यहाँ पर विलयन लिखा है इसलिए कंफ्यूजन हो गया। यहाँ पर किसकी बात हो रही है, विलायक की बात हो रही है। तो विलायक क्या है, विलायक, विलायक विलयन का, ये ठीक लिखा है, विलायक विलयन का वह घटक है जो दूसरे घटक को विलयन में मिलाता है उसे विलायक कहते हैं। और विलयन का वह घटक, विलयन का वह घटक जो विलायक में घुला रहता है विलय कहलाता है। चीनी और जल के विलयन में चीनी क्या है, विलेय है और जल विलायक है। याद रखिएगा, ये चीनी क्या है आपका, विलय है, ठीक है, इसे हम क्या कहेंगे, विलय। और ये जो है ये क्या कहलाएगा आपका, विलायक कहलाएगा। बहुत इजी है, ध्यान से समझेंगे।
पानी क्या है, पानी में हम क्या करते हैं चीजों को, ये पानी क्या हो गया, जैसे पानी है आपके पास, ये पानी क्या है आपका विलायक है। अगर आप उसमें शक्कर मिला रहे हो या नमक मिला रहे हो तो वो क्या कहलाएगा, विलेय कहलाएगा। विलयन जो होता है, विलायक जो होता है वो ऑलरेडी उसमें हम चीजों को मिलाते हैं। आप वो खाते होंगे, डिस्प्रिन की एक गोली आती है, जो एक ऐसा मेडिसिन आता है ना जो पानी में घुल जाता है, इवन वो गोली भी क्या होता है आपका विलेय होता है, और पानी क्या कहलाता है आपका विलायक कहलाता है। तो यहाँ पर उसी की बात हो रही है कि विलयन जो होता है उसके दो रूप होते हैं, एक तो विलेय, एक विलायक। याद रखिएगा विलेय और विलायक ही मिलकर किसका निर्माण करते हैं, विलयन का निर्माण करते हैं। जैसे शरबत हो गया, सोडा पानी हो गया, और आप लोग वो आ, बहुत सारी चीजें जैसे आप लोग जूस वगैरह भी बना कर पीते हैं, इवन आप लोग वो आ, क्या बोलते हैं उसको, चखना के साथ, चखना को तो साथ में खाते हैं, आ, पानी और थोड़ा सा मिलाते हैं ना, समझ जाइए आप लोग, वो ऐसा कुछ आ, हम लोग क्या बोलते हैं उसको, ठीक है, तो वैसे ही आप लोग समझ सकते हैं कि ड्रिंक, ड्रिंक जब आप लोग करते हैं तो उसमें क्या करते हैं, थोड़ा सा पानी मिलाते हैं ना, तो जो आपका शराब होगा वो शराब क्या कहलाता है आपका, शराब विलायक कहलाता है। और जब उसमें आप क्या मिलाते हैं, थोड़ा सा पानी मिलाते हैं, तो वो क्या कहलाता है आपका, विलेय कहलाता है। तो बिल्कुल जो डेली लाइफ में चीजें होती हैं, हम वो जो क्रियाएं कर रही हैं उसी के आधार पर हम समझ सकते हैं। तो ये बेस्ट एग्जाम्पल है आपके लिए समझने के लिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करेंगे हम निलंबन की, ठीक है। हमने क्या पढ़ा, हमने अभी विलयन पढ़ा, हमने देखा कि विलय और विलायक मिलकर क्या करते हैं, विलयन का निर्माण करते हैं। विलय क्या कहलाता है, विलय वो कहलाता है जिसे हम विलयन, विलयन में मिलाने वाले रहते हैं, ठीक है, या विलायक में मिलाने वाले रहते हैं। विलायक क्या रहता है, वो बोलता है आ जाओ मुझ में मिल जाओ, जैसे पानी हो गया आपका, ठीक है, चाहे कोई भी चीजें हो। निलंबन एक विषमांगी मिश्रण है, याद रखिएगा। विलयन क्या है, सवाल घुमाएगा आपका, यहीं पर से सवाल घूमता है, ध्यान दीजिएगा। साइंस में भी आपके काम आएगा और कोई सा भी आप चाहे CG TET, MP TET, UP TET, H TET, चाहे राजस्थान टेट, कोई सा भी दे उसमें हेल्प होगा इसका। विलयन क्या होता है, विलयन याद रखिएगा ये जो होता है वो समांगी विसरण होता है। ये क्या कहलाता है, ये आपका समांगी विसरण कहलाता है। लेकिन निलंबन क्या कहलाता है, निलंबन आपका विषमांगी मिश्रण कहलाता है। इस चीज को ध्यान रखना है अगर आपको, अगर एग्जामिनर क्योंकि डायरेक्ट सवाल पूछ देता है, हमको लगता बहुत ईजी है कि हाँ बन जाएगा एग्जाम हॉल में, यही चीजें हमें कंफ्यूज कर देती हैं। अगर एग्जामिनर आपसे बोले विलयन एग्जाम्पल है समांगी मिश्रण का, विषमांगी मिश्रण का, या दोनों का, या इनमें से कोई नहीं, तो याद रखिएगा आपका जो विलयन है वो किसका है, वो आपके समांगी मिश्रण का एग्जाम्पल है। लेकिन आपका जो निलंबन है वो किसका एग्जाम्पल है, ये आपका है विषमांगी मिश्रण का एग्जाम्पल है, ठीक है। अब इसे हम क्या करते हैं, थोड़ा सा पॉइंट्स के थ्रू था समझते हैं। निलंबन जिसे हम एक्सपेंशन कहते हैं, यह एक क्या है, विषमांगी मिश्रण है जिसमें विलय पदार्थ के कण घुलते नहीं हैं, अपितु एक माध्यम की समष्टि में निलंबित रहते हैं। अब इसका हम साधारण परिभाषा देखें तो हम ले लेते हैं, आप लोग आटा, आटा गूंथते हैं ना, तो उसमें आप देखिएगा आटा में पानी डालकर देखिएगा, ये आपस में घुल नहीं रहे हैं, अलग से आटा दिखता है इसमें, तो ये वही बात हो रही है। आप लोग तेल और पानी को भी मिलाएंगे तो वो भी क्या देखा था हमने, वो भी एक प्रकार का विषमांगी मिश्रण था। तो ये आटा और पानी जब आप मिलाते हैं तो देखिएगा आपस में घुल रहे हैं क्या नहीं, एक बुलबुला टाइप से निकल रहा है, तो ये क्या है, विषमांगी मिश्रण का एक एग्जाम्पल है और यही आपका क्या कहलाता है, निलंबन कहलाता है, क्योंकि ये इसी पर आधारित होता है। निलंबन में निलंबित कण आंखों से देखे जा सकते हैं, इन्हें आप स्पष्ट रूप से आंख से देख सकते हैं कि हाँ इसमें क्या है, आटा घुला हुआ है। लेकिन शरबत, शरबत जो होता है उसमें आप क्या कर सकते हैं, पानी और शक्कर को अलग-अलग नहीं देख सकते हैं। बस ये वही बातें हो रही। निलंबन में आप निलंबित कण को देख सकते हैं, जबकि विलयन में आप कणों को नहीं देख सकते हैं। तो ये क्या है, एक बढ़िया डिफरेंस है। इसके उदाहरण है चौक और पानी का मिश्रण, आटा और पानी का मिश्रण। याद रखिएगा चौक और पानी का मिश्रण, आटा और पानी का मिश्रण। आप लोगों का छोटा सा टेस्ट भी चलेगा तब ये क्वेश्चन घूमेगा तो आप लोग समझेंगे। तो चौक और पानी का मिश्रण, डायरेक्ट एग्जामिनर सवाल करता है कि चौक और पानी किस प्रकार का मिश्रण है। चौक और पानी किस प्रकार का मिश्रण है, विषमांगी मिश्रण है। साथ ही इसे हम निलंबन के रूप में भी जानते हैं, क्योंकि इसमें क्या होते हैं, निलंबित कण होते हैं जिन्हें हम स्पष्ट रूप से देख लेते हैं। आगे बढ़ेंगे, चलिए अब बात करेंगे हम कोलाइडी विलयन की। ठीक, कोलाइडी विलयन क्या होता है, तो कोलाइड के कण विलयन में समान रूप से फैले होते हैं। इसमें निलंबन की अपेक्षा कणों का आकार छोटा होने के कारण यह मिश्रण समांगी मिश्रण प्रतीत होता है, लेकिन वास्तविकता में यह विलयन विषमांगी मिश्रण है, जैसे दूध। हमने क्या पढ़ा, इसके पहले हमने निलंबन को देखा। निलंबन में क्या होता है कि हम जो निलंबित करते हैं उनको स्पष्ट रूप से देख पाते हैं, और इसमें भी क्या होता है, इसमें भी ऐसा ही होता है, लेकिन हम इसमें कणों को नहीं देख पाते हैं। कैसे आप समझेंगे, फिर से हम एक बार डेफिनेशन समझेंगे। कोलाइड के कण विलयन में समान रूप से फैले होते हैं, इसलिए हमें क्या लगता है कि आपस में बहुत ज़्यादा घुले हुए हैं। आप लोग एक हंस की कहानी पढ़ते होंगे जब वो पानी और दूध को अलग करता है, तो इसमें ना पानी की मात्रा बहुत ज़्यादा क्या होती है, अधिक होती है, ठीक है, और आपका जो मेन होता है वो तीस परसेंट होता है। लेकिन हमें क्या लगता है, हमें ये लगता है कि ये बहुत ज़्यादा क्या है, आपस में घुले हुए हैं, लेकिन वास्तव में ये क्या होते हैं, अलग होते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं, कोलाइडी विलयन कहते हैं। तो कोलाइड के कण विलयन में समान रूप से फैले होते हैं, इसमें निलंबन की अपेक्षा कणों का आकार छोटा होता है। निलंबन की अपेक्षा क्या होता है इनके, जैसे निलंबन का कण बड़ा है तो इनका कण क्या होगा, छोटा होगा।
तो इनका आकार छोटा होने के कारण ये मिश्रण समांगी मिश्रण प्रतीत होते हैं। समांगी मिश्रण मतलब हमने क्या देखा था, जिसमें जो विलयन क्या होते हैं हमें एक दिखाई देते हैं, अलग नहीं दिखाई देते हैं। और विषमांगी में जो विलयन होते हैं वो क्या होते हैं, हमें अलग प्रतीत होते हैं। वास्तव में ये क्या है, आपका विषमांगी मिश्रण ही है। वास्तविकता में ये विलयन विषमांगी मिश्रण है, जैसे दूध। दूध एक, दूध की एक बूंद को सूक्ष्मदर्शी से देखने पर हम वसा के छोटे-छोटे कणों को द्रव में तैरते हुए देख सकते हैं, इसीलिए दूध को कोलाइडी विलयन कहते हैं। ये सभी एग्जाम में ना पूछा गया सवाल है, पूछ यहीं से आते हैं सवाल। दूध किसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है या कोलाइडी विलयन का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल क्या है, तो दूध है। तो जैसे ये 70% इसमें पानी रहेगा तो 30% इसमें क्या होंगे, वसा के छोटे-छोटे कण होंगे जो हमें दिखाई नहीं देंगे। तो दूध क्या है आपका विषमांगी मिश्रण है, जिसे हम क्या कहते हैं, कोलाइडी विलयन कहते हैं। क्लियर हुआ? एक बार फिर देखेंगे, हमने पिछली कक्षा में अभी, पिछली कक्षा में मतलब अभी पिछले बार हमने क्या पढ़ा, विलयन देखे। विलयन में हमने देखा कि ये दो प्रकार के होते हैं, एक समांगी मिश्रण और एक विष-, विषमांगी मिश्रण। विषमांगी मिश्रण, समांगी मिश्रण, कोलाइडी विलयन और निलंबन, ये सभी एक दूसरे से क्या है, कनेक्टेड है, जुड़े हुए हैं। तो इसे ध्यान से समझने का प्रयास करेंगे। तो निलंबन में हम क्या देख रहे थे, निलंबन विषमांगी मिश्रण का बढ़िया एग्जाम्पल है। इसमें क्या होते हैं, कण हमें अलग-अलग नजर आते हैं, ठीक है। साथ में कोलाइडी विलयन भी क्या है, विषमांगी मिश्रण का एक एग्जाम्पल है, लेकिन इसमें हम कणों को स्पष्ट रूप से नहीं देख पाते और हमें ऐसा लगता है कि ये समांगी मिश्रण है। आज बहुत सारे लोगों को पता चला होगा कि दूध जो है ये वास्तव में दिखते एक हैं, लेकिन ये क्या होते हैं, अलग होते हैं, ठीक है। इसमें जो वसा के कण मिले होते हैं वो और पानी अलग होता है। ये रही कोलाइडी विलयन। अगला है आपका अगला पॉइंट, रंगीन रत्न। आप जो रत्न भी देखते हो ना, वो भी क्या है आपके कोलाइडी विलयन का एग्जाम्पल है। जिलेटिन, ये जिलेटिन भी जो क्या है कोलाइडी विलयन का एग्जाम्पल है, इसके भी कण अलग होते हैं। स्याही आदि के कोलाइड के अधिक उदाहरण, ये सभी क्या है, कोलाइडी विलयन के उदाहरण हैं, इन्हें याद रखिएगा। कोलाइडी कणों के छोटे आकार होने के कारण, कोलाइडी कणों के छोटे आकार होने के कारण हम इसे आंखों से नहीं देख पाते, लेकिन ये कण प्रकाश की किरणों को आसानी से क्या करते हैं, फैला देते हैं। इन सभी चीजों को ध्यान में रखिएगा। अब बात करते हैं मिश्र धातु की, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मिश्र धातु नाम से स्पष्ट हो रहा है, जिसमें बहुत सारे धातु आपस में क्या होंगे, मिश्रित होंगे, मिले हुए होंगे। किसी धातु का किसी अन्य धातु या अधातु के साथ मिलाकर बनाया गया समांगी मिश्रण मिश्र धातु कहलाता है। क्या बोल रहा है? किसी धातु का किसी अन्य धातु या अधातु के साथ मिलाकर बनाया गया समांगी मिश्रण मिश्र धातु कहलाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये आपका, यहीं से एग्जाम्पल आपका बनता है और एग्जाम्पल से ही आपके सवाल बनते हैं। अब ये क्या आपके मिश्र धातु, कैसे आप देखिए ये कई सारे धातुएं हैं, अब इनको आपस में क्या कर रहे हैं, मिलाया जा रहा है। अब इन सबको आपस में मिलाकर क्या बनाया जाएगा, एक पदार्थ बनाया जाएगा जिसे हम क्या कहेंगे, मिश्र धातु कहेंगे। अब समझिए यहाँ से। अब देखिए कई प्रकार के, जैसे आप पीतल, आप पीतल देखते हैं ना, पीतल का बर्तन जो आप लेते हैं, ठीक, आप स्टील जो यूज करते हैं, आप जो ब्रॉन्ज, आप कांसा जो यूज करते हैं, तो आप देख सकते हैं किन से किन से मिलकर बना है। जैसे पीतल है वो आपका क्या है, कॉपर से और जिंक से मिलकर बना है। कॉपर इसमें सेवेंटी परसेंट रहता है और जिंक थर्टी परसेंट, याद रखिएगा। पीतल, इसका उपयोग कहाँ होता है, तार, मशीनों के पुर्जे और बर्तन बनाने में होता है। यहाँ से सवाल ऑलरेडी बन चुके हैं, तो इस चीज को ध्यान दीजिएगा। स्टील इस्पात की हम बात करें तो ये कार्बन और लोहा से मिलकर बना होता है। इसका उपयोग चादर, तार, रेल लाइन, औजार आदि बनाने में किया जाता है। आप रोज, अ, स्टेशन जाते हैं, रोज आए दिन आप यातायात में जाते हैं, तो आप रेल की पटरी देखिएगा, वो भी किसकी बनी होती है, आपके इस्पात या स्टील की बनी होती है, ठीक है। औजार भी जो होते हैं वो इसी के बना होता है। कांसा की हम बात करें तो इसमें कॉपर अस्सी परसेंट, तीन आपका टेन परसेंट होता है। ये यहाँ से सवाल हमेशा बनता है, ये वाला जो आप देख रहे हैं ना, ये हमेशा यहाँ से सवाल बना हुआ है कि बताइए कांसा में कितना परसेंट कॉपर या टीन मिला होता है, या कांसा आपका किससे किस किस पदार्थ से मिलकर बना होता है, ऐसे सवाल आपके बनते हैं। तो इसका उपयोग बर्तन, आप जो बर्तन उपयोग करते हैं, सिक्के, कॉइन्स, घंटी और मूर्तियां बनाने में किया जाता है। कांसा का बहुत ज्यादा उपयोग होता है, इसीलिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट भी है, एग्जामिनर सवाल करते हैं। अगला है आपका पीतल। इसमें क्या होता है, लोहा, निकल, क्रोमियर, क्रोमियम होता है, स्टेनलेस स्टील होता है या स्टेनलेस इस्पात होता है, ये लोहा, निकल, क्रोमियर से बना होता है। बाईस कैरेट का सोना, शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है, वो चौबीस कैरेट का होता है, जो हल्का सफेद भी दिखता है। लेकिन ये जो बाईस कैरेट का गोल्ड होता है, ये सोना, चांदी और तांबा को मिलाकर बनाया जाता है। याद रखिएगा, सोना, चांदी और तांबा को मिलाकर बनाया जाता है। उपयोग क्या है, गहने बनाने में, क्योंकि सोना ऑलरेडी इतना महंगा होता है तो ना तो इसका हम बर्तन में उपयोग कर सकते हैं ना किसी अन्य चीजों में। तो इसका उपयोग किसमें किया जाता है, गहना बनाने में। तो ये चीजें क्लियर हुई।
और भी पॉइंट्स है, मुद्रा धातु तांबा, टीन, सीसा से मिलकर बना होता है, जर्मन सिल्वर और डच मेटल। तो ये सभी आप लोग समझेंगे कि किस किस से मिलकर बना होता है। कांसा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से सवाल बनते हैं। आपका जो मुद्रा धातु है वो उसके लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तांबे का प्रयोग किया जाता है, टीन का और सीसा का। इसका उपयोग हम किस में करते हैं? सिक्का बनाने में करते हैं, आप जो सिक्का यूज करते हैं। तो आज हमने क्या पढ़ा, ये सभी मिश्र धातुओं को और उससे भी सारी चीजों को हमने देखा। तो आज के लिए इतना ही। कल हम मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। रिवीजन करते रहें, साथ में नोट्स भी बनाते रहें क्योंकि ये आपके और भी एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।